नमस्कार दोस्तों Android वेड़ी में आपसे भी का स्वागत है आज हम लोग करने वाले Samsung Galaxy A50s और Realme XT के वीज में एक camera comparison यह एक detail camera comparison है लेकिन यहापे मैंने 48 और 64 megapixel का camera comparison नहीं किया है क्योंकि उसका एक मैंने detail में अलग से वीडियो बनाया है वहाँ पे बहुत सारे photo samples दिखाया है और वहाँ पर क्या कुछ differences है वह भी मैंने यहां पर दिखाया है तो उस वीडियो को चाहिए तो आप देख सकते हैं लिंक description में आपको मिल जाएगा और चलिए शुरू करते यह वीडियो और शुरू करने से पहले camera specs आप लोग बता रहेते हैं Realme XT में आप लोग को sensor और 2 Megapixel का Macro Lens यहां पर देखने को मिल जाता है वही अगर Samsung Galaxy A50s को देखे तो यहां पर लोग को देखने मिलता है triple camera setup जिसका main sensor है Sonica IMX582 जिसका aperture है f2.0 साथ में आप लोग को एक wide angle camera 8 Megapixel का और 5 Megapixel का depth sensor देखने को मिलता है फ्रेंट में आप लोग को देखने मिलता है Realme XT में 16 Megapixel का front camera और Galaxy A50s में 32 Megapixel का front camera तो चलिए फटा फट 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 फोटो सैंपल्स और वीडियो सैंपल्स देख लेते हैं कैसे हैं दोस्तो फ़र्स्ट फोटो को अगर आप लोग देखेंगे फर्स्ट फोटो normal daylight में खीच को मिल जाएंगे और color भी काफी अच्छे है हाला कि Realme XT में देखेंगे तो यहां पर आप लोग को थोड़े saturated colors और थोड़े bright photo देखने को मिलेंगे लेकिन Galaxy A50s में जो color आप लोग को दिख रहा है यह more towards natural color आप लोग को यहां पर दिख रहा है Realme XT में थोड़ा saturated colors होता है इसलिए थोड़ा सा unnatural लगता है फोटो को zoom करने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहां पर Realme XT में थोड़ा better detail देख रहा है compared to Galaxy A50 पहलेस के top में अगर आप लोग देखेंगे इस area में यहां पर आप लोग देख सकते हैं थोड़ा better clarity देख रह है तो quality कैसा आप लोगो मिलेगा आप लोग देख सकते हैं हालकि यह इसके बाद अगर आप लोग फोटो को zoom करेंगे तो फोटो भटेगा यह कुछ और फोटो सेंपल से normal daylight में खीजेगे आप लोग देख सकते हैं दोनों में से जो भी फोटो आप लोग पसंदा आ रहा है वह आप prefer कर सकते हैं अगर आप लोगो ready to share photos चाहिए जिस पर colors थोड़े पंची हो तो आप लोग रेल में एक स्टी के साथ जा सकते हैं लेकिन अगर आप लोग natural color या फिर towards natural color आप लोग क्लिक करना पसंद करते हैं तो यहाँ पर आप लोग Samsung Galaxy A50 के साथ जा सकते हैं दोनों म में काफी अच्छे लगते हैं आप कीज़ाब से कौन सा बेटर लग रहा है नीचे आप कमेंट में कमेंट करना ना बूले साइड बर साइड कुछ और photo samples आप लोग देख लीजिए खुद और खुद ही जर्च कर लीजिए photo quality overall कैसा है यह बाला photo अगर लोग देखेंगे तो यहां पे कुछ ज्यादा ही dark यहां पे Galaxy A50 में हो गया है लेकिन proper exposure यहां पे maintained है Realme XT में तो Realme XT में जो photos आते हैं normally आपको काफी अच्छ लगेंगे हारा कि original के साथ अगर आप compare करेंगे तो वहां पे आपको थोड़ा color reference देखने को मिल सकता है लेकिन photos normally capture करने के बाद देखने में काफी अच्छ लगते हैं यह वाला photo आप लोग देख सकते हैं यहां पे dynamic range का comparison दिखाया गया है realme XT में अगर आप लोग देखेंगे तो काफी bright यहां पे shadow area हो गया है यहां पे tree जो था tree भी काफी bright हो गया है लेकिन यहां पे galaxy A50 में अगर आप लोग देखेंगे यह बास केर भी काफी dark है और tree भी पूरा black कुछ भी नहीं दिख रहा है लेकिन अगर आप लोग यहां पे zoom करते हैं तो जूम करने के बाद आप लोग देख सकते हैं Samsung Galaxy A50 में dark होने के बावजूद यहां पे काफी अच्छा detail maintain किया गया है जबकि realme XT में थोड़ा कम detail यहां पे लग रहा है dynamic range दोनों ही phone का काफी अच्छा है लेकिन यहां पे realme XT में shadow area में काफी ज्यादा bright कर देता है जिसके बादा से photo थोड़ा सा unnatural type लगता है इस photo में जैसे आप लोग देख सकते हैं पूरा ही photo काफी ज्यादा bright है और shadow और highlight दोनों में ही आप लोग डीटेल देखने को मिल लेकिन यहां पे realme XT में थोड़ा ज्यादा unnatural लग रहा है एक दूसरा high dynamic range वाला photo आप लोग देख सकते हैं यहां पे अगर आप लोग देखेंगे XT में tree shadow में था वो भी काफी bright हो गया है लेकिन यहां पे galaxy A50 में tree उतना bright नहीं हुआ है लेकिन photo को अगर आप लोग जूम क तो HDR photos में आप लोग ऐसे difference देखने को मिल सकते हैं और पेरके यहां पे देख सकते हैं थोड़ा कम detail शोर हो रहा है compared to galaxy A50s एक और HDR photo जिसमें आप लोग देख सकते हैं galaxy A50 में थोड़ा shadow area थोड़ा सा जादा dark रह गया है जबकि XT में यहां पे properly exposed है और sky भी properly exposed है इस photo में भी shadow area काफी जादा dark है compared to realme XT लेकिन इसको अगर जूम करते हैं तो जूम करने के बाद देख सकते detail यहां पे थोड़ा कम है देख सकते galaxy A50 से लिए फोटो काफी sharp है जबकि XT का photo उतना sharp नहीं है थोड़ा blur हो गया है Macro photo की बात करें तो यहां पे realme XT में आप लोगो dedicated macro lens देखने को मिल रहा है जबकि galaxy A50S में वैसा कोई lens नहीं है इसके बाद से काफी close जाके आप लोग photo capture कर सकते realme XT में macro lens को use करके नहीं से देख सकते इस photo में काफी close जाके photo capture कर पाया है यह जो tree leaf है इसके अंदर में काफी जादा detail आप लोगो देखने को मिल रहा है काफी close जाके यह photo capture कर पाया है लेकिन galaxy A50 में इससे जादा close up नहीं जा सकते है किसी भी close object का और यहां पर अगर detail देखेंगे तो यहां पर भी काफी अच्छे detail आप लोगो देखने को मिल रहा ह हाला कि यहां पर close up shot यहां पर macro shot वाले lens नहीं है फिर भी आप लोग देख सकते हैं यहां पर काफी जादा बेटर detail आप लोगो यहां पर overall show हो रहा है यहां पर देखने को मिल रहा है देख सकते हैं यहां पर clearly samsung में ज्यादा detail यहां पर show हो रहा है यह एक और macro photo है इसमें भी आप लोग देख सकते हैं दोने पौन काफी अच्छी तरीकर से capture किया है चलिए थोड़ा जूम करके देख लेते detail की समें ज्यादा बेटर है देख स सकते flower में किसी फ्लावर में आपको detail देखने को नहीं मिलेगा लेकिन यहां पर आप लोग देखेंगे flowers को most flowers में आप लोग देखने को मिलेंगे और काफी sharp photo यहां पर capture हुआ है तो close photos में यहां पर नॉर्मल लेंस से करते हैं तो यहां पर galaxy A50 में better details आप लोग देखने को मि लेकिन यहां पर Samsung Galaxy A50s में इससे ज्यादा close आप नहीं जा सकते लेकिन इसको यहां पर आप लोग काफी अच्छे detail देखने को मिल जाएंगे compare to realme XT में देख सकते हैं उतना ज्यादा detail देखने को नहीं मिल रहा है galaxy A50 में ज्यादा detail यहां पर show हो रहा है फोटो यहां पर realme XT में आया है और वही galaxy FPS में थोड़ा dark photo यहां पर आया है फोटो को अगर जूम करके देखेंगे तो यहां पर detail level चेक कर लेते हैं detail level में देखेंगे दोनों में almost similar टाइप का detail यहां पर show हो रहा है हाला कि इस photo में देख सकते है galaxy A50 के comparison में realme XT में थोड़ा बेटर detail यहां पर इस area में show हो रहा है यह एक और wide angle photo है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं दोनों ही phone में काफी अच्छे wide angle photos आप लोग capture कर सकते हैं हाला कि 8 Megapixel का होन के बज़ा से यहां पर normal lens से आप लोग को detail थोड़ा सक कम देखने को बलेगा और देख सकते हैं overall side by side देखने के बाद यहां पर उम्हें जो लग रहा है यहां पर realme XT का wide angle थोड़ा बेटर detail capture कर रहा है compared to galaxy A50s आप लोग क्या लग रहा है वो नीचे comment करक और खुदी जच कर लिजिए कि इसका quality बेटर है दोनों ही फोन में depth sensor देखने में मिलता है इसलिए दोनों ही फोन में background blur वाले photo आप capture कर सकते हैं दोनों ही फोन में काफी अच्छा background blur हो जाता है realme XT के background blur देख सकते हैं यहां पर कितना अच्छा हुआ है साथी में galaxy A50 का भी detail level कि इसका ज्यादा बेटर है detail level में यहां पर अब देखेंगे तो यहां पर detail level दोनों में ही काफी अच्छा है galaxy A50 में slight better detail यहां पर show हो रहा है और age direction आप देख सकते है age direction काफी अच्छा है काफी अच्छे से age direction यहां पर किया है बोथ realme XT और galaxy A50 में भी age direction काफी अच्छी काम नहीं किया है galaxy A50s में background blur काम किया है लेकिन वहां पर भी देख सकते है background blur properly नहीं हुआ है यहां पर बीच का एरिया था यहां पर खाली रहे गया है इस वाले फोटो में भी देख सकते है background blur काफी अच्छा किया यहां पर subject थोड़ा typical होने के बाद भी background blur काफी अच्छा है overall detail दोनों में ठीक रहा है जैसे कि आप लोग देख सकते है जूम करने के बाद भी detail आप लोग को देखने में मिल रहा है लेकिन देख सकते हैं यहां पर इस बाद galaxy A50 के मुकाबले XT में थोड़ा बेटर detail शो हो रहा है परसन के साथ भी background blur काफी अच्छा काम करता है जैसे क थोड़ा सा natural background blur मुझे लग रहा है यहां पर galaxy A50s का है जैसे कि आप लोग देख सकते है background blur काफी natural है और साती में dynamic range भी काफी अच्छा है आ गया है इसके वाद से face में detail थोड़ा कम दिख रहा है low light में background blur के अगर बात करें low light में भी दोनों काफी अच्छा काम करता है देख सकते है background blur काफी अच्छी तरीके ची हुआ है हाला कि यहाँ पर इस जगा पर थोड़ा सा problem हो गया है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बाकी overall background blur काफी अच्छा हुआ है और देखने में भी काफी अच्छा लग रहा है दोनों photo side by side आप लोग देख सकते है जबकि XT में देख सकते हैं थोड़ा बेटर detail low light में देख रहा है यह एक और low light background blur वाला यानकी portrait mode वाला photo है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं और इस direction में देख सकते हैं कैसा काम कर रहा है low light में भी दोनों ही phone में आप लोगो dedicated night mode देख दिको मिल जाता है और दोनों ही phone से night mode काफी अच्छी तरके से काम कर लेता है night होने के बाद भी यहाँ पर dark areas में भी आप लोगो detail रिकवर करके यह night mode देदेगा हाला कि यहाँ पर night mode में जो colors है realme xt में थोड़े अजीब वजीब colors दिखते हैं जैसे यहाँ पर देख सकते है डीटेल तो आ गया है लेकिन यहाँ पर थोड़ा saturation ज्यादा हो गया है और उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर shadow areas में यहाँ ब्लू पर्पल यहाँ पर colors different colors आ गया है जबकि ऐसे कुछ color नहीं थे यहाँ पर एकदम dark area था sky एकदम black सा था यहाँ ब्लू टाइप कुछ आ गया है जो कि actual में नहीं था जबकि आपको एक्टी में ट्वर्च नाच्रल कलर देखने को मिल रहा है हाला कि थोड़ा सा fade color लग रहा है लेकिन फिर भी यह एक देख सकते हैं तो नहीं फोन से टेक्स रिडेवल है लेकिन बेटर यहाँ पर रियल्मी एक्स्टी में टेक्स थोड़ा बेटर लग रहा है यह वाला फॉटो आप लोग देख सकते हैं यह वाले फोटो में एकदम dark था एकदम dark होने के बाद भी यह जो stone यहाँ पर स्टोन मार्क है, वहाँ पे डीटेल आप लोग चेक कर सकते हैं, डीटेल काफी एच्छी तरीकिसा आ गया है, हालाग कि Galaxy A50 में बेटर डीटेल देख रहा है, Realme XT में थोड़ा शेक हो गया था, इसलिए थोड़ा सब बलरी हो गया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, यह वाले नाइट मोड फोटो में आप लोग देख सकते हैं, दोनों में ही काफी एच्छा क्याप्चार हुआ है, हालाग कि यहाँ पे Realme XT थोड़ा ज्यादा ही साचुरेटेड हो गया है, जबकि Galaxy A50 में टूर नैच्छल कलर रखने की कोशिस किया गया है, हालाग कि दोनों ही फोन में एक्च्छल जग कलर है, वो कैप्चर नहीं हो पाया है, फिर भी मैं यहाँ पर पॉइंट देना चाहूंगा Samsung Galaxy A50s को, सेल्पी की अगर बात करें, दोनों में ही काफी अच्छा सेल्पी आता है, लेकिन Realme XT में बाइड डिपॉल्ट 16 Megapixel को होने के बजाए से, यहाँ पे थोड़ा से बेटर डिटेल आप लोग को देखने को मिलेगा, Galaxy A50s में बाइड डिटेल आप लोग काफी अच्छा देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर वाइड डिपॉल 12 Megapixel पर फोडो कैप्चर होता है, कलर देख सकते हैं, दोनों में ही काफी अच्छा कलर काप्चर हुआ है, Realme XT में थोड़ा ज्यादा Beautiful Apply होने के करण, यहाँ पर थोड़ा ब्राइटर फोटो देखने को मिलता है, यह बाला फोटो आप लोग देख सकते हैं, फोल रेजल्यूशन में क्लिक किया गया है, यहाँ पर 16 Megapixel और यहाँ पर 32 Megapixel पर होने के वकारण, आप देख सकते हैं, यहाँ पर डिटेल आप लोग थोड़ा बेटर देखने हो लेगा, रेल्मी XT में भी आप लोग देख सकते हैं, डिटेल देख रहा है, लेकिन डिटेल लेवल यहाँ पर Galaxy A50s में थोड़ा बेटर है, बैक्ग्राण ब्रेर ओवरल दोनों में ठीक्टा काम करता है, अगर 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 देख सकते हैं, फोड़ा बहुत इदर उदर मिस हो जाता है, बहुत जादा ओबर एक्सपोज यहाँ पर नहीं हुआ है, फ्रेंट का डायनेमिक रेंज गैलक्सी A50s का बेटर है, जैसे के आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर बैक्ग्राण में जो स्काई था, स्काई ओबर एक्सपोज हो गया है, एकदम स्काई नहीं दिख रहा है, यह कुछ और सेलफी सेंपल से आप लोग देख लीजिए और फोटो क्वालिटी का अंदाजा आप लोग को लग जाएगा, वीडियो क्वालिटी के अगर बात करें, दोनों ही फोन से आप लोग को 4K वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, 4K मे 60fps और 30fps का आपको मिलेगा Realme XT में, जबकि आप लोगो सेमसंग में सिर्फ 30fps 1080p रेकॉर्ड का आपको देखने को मिलेगा, वीडियो क्वालिटी आप लोग देख सकते हैं कैसा है, वीडियो में हाला कि आप देख सकते हैं यहां पर सेमसंग में थोड़ा फोकस हंटिंग का वाक कर रहा हूँ, तो वीडियो स्टेविलिटी का भी आप लोगो अंदाजा हो जाएगा, दोनों फोन से आप लोग स्लो मोशन 240fps पे और सूपर स्लो मोशन 960fps पे रेकॉर्ड कर सकते हैं, और सैंपल्स आप लोग देख सकते हैं, यहां पर 960fps बाला सैंपल्स आप लोग देख सकते हैं, लेकिन यहां पर जो clarity है, आप लोग देख सकते हैं, Galaxy A50s में काफी जादा clarity देखने को मिलता है, और काफी बेटर यहां पर वीडियो quality लग रहा है, realme XT में आप लोग देख सकते हैं, यह artificial slow motion लग रहा है, और उतना अच्छा नहीं लग रहा है, हाला कि normal slow motion की बात करें, तो normal slow motion 240 fps पे दोनों में ही काफी अच्छा रेकाड होता है, और दोनों का इक्वालिटी काफी अच्छा है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, दोस्तों यह वीडियो जो आप लोग देख रहे हैं, यह वीडियो रेकाड हो रहा है, Samsung Galaxy A50s और Realme XT के front camera से, दो Galaxy A50s से यह वाला वीडियो 4K में रेकाड हो रहा है, और XT से 1080p में, और audio भी इसके internal microphone से आ रहा है, तो audio quality का भी अप लोग को अंदाजा हो जाएगा, 4K में आप लोग को Galaxy A50s में कोई भी stabilization देखने को नहीं मिलता है, तो यहाँ पे कैसा video quality आप लोग को देख सकते हैं, पोन video quality का आप लोग को अंदाजा हो जा रहा है कि overall video quality कैसा है, सन के opposite side में अभी में video record कर रहा है और exposure changes का भी आप लोग पता चल जाएगा, कैसा exposure changes हो रहा है, कैसे कि आप लोग देख सकते हैं, तो video quality किसका बेटर लगा, आप लोग नीचे comment में comment करना ना भूले, तो दोस्तों य यह था Samsung Galaxy A50s और Realme XT का एक camera comparison, दोस्तों वीडियो अगर आप लोग पसंद आया है, तो like और share करना ना भूले, और मिलते दोस्तों ऐसे ही और एक ने वीडियो के साथ, तब तक के लिए goodbye, और आपका दिन सुभ हो